कोरोना की वैक्सीन की 100 करोड़ पूरे होने पर मुख्यमंत्री ने खुशी जाहिर की है और उन्होंने कहा है कि जो भी ग्रामीण क्षेत्र हैं उनमें भी लोगों को जागरूक करने की ज़रूरत है, क्योंकि जो लोग अभी भी इस तरह की बातें सामने आ रही है कि वैक्सीन लगाने से डर रहे हैं, उन्हें जागरूक करने की ज़रूरत है। और ज़्यादातर जो पहली डोज ले ली है उन्हें दूसरी डोज लगवाने की भी ज़्यादा ज़रूरत है और इसके लिए हम जागरूक लोगों को कर रहे हैं। और लगातार ग्रामीण क्षेत्रों में, खासतौर रूरल एरिया में जो है वहाँ जाकर लोगों को जागरूक करने की ज़रूरत है, क्योंकि लोग भ्रम भ्रम फैला रहे हैं और भ्रम में लोग अभी भी जी रहे हैं कि कोरोना की वैक्सीन लेने से लोग काफ़ी डरते हैं। इसके वजह से मुख्यमंत्री ने खास तौर पर ग्रामीण क्षेत्रों में जो लोग नहीं ले पाए हैं उन्हें जागरूक करने की ज़रूरत है। ये मुख्यमंत्री ने आज किसान को लेकर एक कार्यक्रम था जिसमें उन्होंने पत्रकारों से बातचीत में ये बातें कही हैं। और क्या कुछ कहा है मुख्यमंत्री ने 100 करोड़ वैक्सीन के पूरे होने पर और बिहार में चार महीने में ही 6 करोड़ लोगों को वैक्सीन लगाने की जो बात मुख्यमंत्री ने कही थी वो पूरा हो गया चार महीने में पहली डोज। वो मुख्यमंत्री कह रहे हैं कि अब जो है दूसरी डोज के लिए लोगों को जो है जल्द से जल्द किया जाएगा और जो ग्रामीण क्षेत्र है उसमें खास तौर पर जागरूक करने की ज़रूरत है। और क्या कुछ कहा है मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने सौ करोड़ पूरे होने पर, जरा उनके बयानों को सुनिए।
नहीं, बहुत अच्छी अचीवमेंट है और हम लोगों के यहाँ भी करीब करीब साढ़े छः करोड़ हो चुका है और हम लोगों का तो लक्ष्य है कि सभी लोगों को हम लोग वैक्सीनेशन कराएंगे और उसके लिए अभी अभी जस्ट इसके बाद एक मीटिंग भी हम रख रहे हैं, उसमें पूरा का पूरा विचार विमर्श करके और तेज़ी से जो लोग भी बचे हुए हैं, और मान लीजिए कि चार करोड़ से भी काफ़ी ज़्यादा हो चुका है पहला फेज, तो जो पहला फेज हो चुका है तो उसको दूसरा फेज तो करा ही देना है।
अरे माइक मैं पकड़ लो ना यार। थोड़ा सा माइक नीचे करना। माइक आनंद भाई। अरे माइक
तो इसके लिए भी एक एक जगह जा करके हर जगह देखना कि जिसका हो चुका पहला उसको दूसरा अगर टाइम हो गया है, समय हो गया है तो उस बीच में करा लेना और बाकी कोई बचा न रहे, सब लोगों को प्रेरित करना कि साहब इसको ज़रूर करवाइए।
अरे तो पीछे नीचे कोई काम नहीं रे।
तो इसके लिए और हर जगह, और अब एक बात ये भी बात हो गई हम लोगों की कि हम लोगों को ज़्यादातर रूरल एरिया में भी घूम घूम करके हर जगह लोगों को प्रेरित करना और इसका पूरा का पूरा अभियान चलाया जा रहा है, प्रचार वगैरह कराया जा रहा है, ताकि लोगों को ये मालूम हो कि सबको ये ज़रूर वैक्सीनेशन कराना चाहिए, टीकाकरण ज़रूर कराना चाहिए, ये उनके हित में है ताकि उनको कोई नुकसान नहीं हो सके। तो इसी के लिए कर ही रहे हैं हम लोग।
तो आपने साफ तौर से सुना कि मुख्यमंत्री ने किस तरीके से 100 करोड़ पूरे होने पर खुशी जाहिर की। वहीं बिहार के लोगों को खास तौर पर ग्रामीण क्षेत्रों में जो लोग जागरूक नहीं हैं उन्हें जागरूक करने की बात कह रहे हैं। तमाम ऐसी खबरों के लिए आप बने रहे The HD News के साथ और देखते रहें The HD News.